नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 29 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये नौकरी कर रही है टीचर की प्राइवेट संस्थान में। बहुत अच्छी अर्निंग्स तो नहीं है, क्योंकि अभी जो समस्याएँ चल रही हैं, जो आपदाएँ चल रही हैं, उसको लेके काफ़ी परेशान हुई है ये। काफ़ी ज़्यादा इनकी नौकरी भी प्रभावित रही है। तो ये आगे के विषय में जानना चाहती है, फाइनेंशियल कंडीशंस के विषय में जानना चाहती है। क्या सरकारी नौकरी ये कर सकती है, उसके क्या आसार हैं, इस विषय पर भी इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम बारीकी के साथ विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहराई के साथ समझाने का प्रयास करेंगे। और आज की वीडियो में एक विशेष बात और करना मैं चाहूंगा। सूर्य पर्वत पर बनने वाले कुछ ऐसी अवस्था जिसकी एवज में जातक थोड़े परेशान रहते हैं, क्योंकि बहुत से लोग डराते रहते हैं। सूर्य पर्वत पर क्रॉस साइन, क्रॉस एक कट्स, इसको कहते हैं क्रॉस। ये सूर्य पर्वत है और ये क्रॉस है। बहुत मैसेजेस आते हैं हमारे पास, बहुत मैसेजेस आते हैं कि इस कंडीशंस में लोग कहा करते हैं कि आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। बहुत ऐसे पामिस्ट्री हैं जो ये चीज़ कहते हैं, बहुत ऐसे पामिस्ट्री चैनल्स हैं जिस पर ये बात कही जाती है। ये बात कितनी सही है, ये बात कितनी सही है, इस विषय पर इनको जानना है। हालांकि मैं किसी व्यक्ति विशेष पर कोई भी इल्ज़ामात नहीं लगा रहा हूं, उनका वो ज्ञान है, वो अपने हिसाब से बताते हैं, और हमारा जो ज्ञान है और लॉजिकल है उस हिसाब से मैं बनाऊं बताऊंगा। तो वीडियो इस एक्सपेक्ट से भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इनके हाथ पर वो चीज़ है, इसलिए मैं इसको समझाऊंगा, थोड़ा डिटेल्स में बात करूंगा ताकि आपके मन में जो ये नेगेटिविटी का बोझ है ना, ये उतार उतर जाए। इसको मैं उतार दूंगा, क्योंकि देखो क्या है ना, अच्छी चीज़ें शायद लोग याद रखें या ना रखें, लेकिन डरने डराने वाली चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रभावित भी करती है आपको, आप याद भी बहुत ज़्यादा रखते हैं। इसलिए इसको तो आज मैं निकाल के रहूँगा कि इसका कैसा फल आता है। लॉजिकल, हंड्रेड परसेंट लॉजिकल, कोई गलत साबित नहीं कर सकता, कोई गलत साबित नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने बहुत बड़े बड़े लोगों का हाथ देखा है, बहुत हाथ की वीडियो यूट्यूब पे डाली गई है हमारे द्वारा, बड़े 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 पद पर हैं, करोड़ हैं, पति हैं, अरबोपति हैं, सबके हाथ पर बड़ी अच्छी अवस्था होती है और कुछ ऐसी अवस्था भी नज़र आती है। तो आज इस सारे पहलू पर ना आपके सारे डाउट्स मैं क्लियर कर दूंगा।
और डरिए मत, डरने से कुछ नहीं होता। अब विचार करते हैं कि ऐसा क्रॉस साइन प्राय लोगों के हाथ पर दिख जाएगा, क्योंकि ये क्या है समझो। ये एक सूर्य रेखा यहां पर से है, ये कट्स है, ये कट्स यहां से भी हो सकता है, तो ये वाला एक क्रॉस मान लो, ये क्रॉस मान लो, यहां भी हो सकता है ये मान लो। तो ये लाइंस बहुत लोगों के हाथ पर आपको दिख जाएगी, कॉमन लाइंस कह लो आप, बहुत लोगों के हाथ पर दिख जाएगी, आपके भी हाथ पर हो सकती है। तो इसका क्या अर्थ होता है? सही में ये नेगेटिव है? चलो मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, आप इसका उत्तर करो। कोई व्यक्ति के हाथ पर सूर्य रेखा इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी है, और उनके हाथ पर यह क्रॉस है, और उस व्यक्ति के बारे में आपका क्या करना होगा? आप सीधा बोलोगे क्रॉस देख के ये कुछ भी नहीं कर पाएगा जो चल रहा है। लेकिन मैं बोल रहा हूं कि ये व्यक्ति बहुत सफल बनेगा और ये व्यक्ति बहुत पद, ऊंचे पद पर आसीन होगा। कुछ लोग घबरा जाएंगे, घबरा जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, गुरुजी कैसे बात कर रहे हैं आप, हमने तो सुना है कि ऐसा कुछ भी ऐसा नहीं होता, क्रॉस का मतलब होता है आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। बहुत गलत सुना है आपने, बहुत गलत सुना है और बहुत गलत बताया गया है आपको, ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये क्रॉस साइन है ही नहीं, ये एक कट्स है लाइंस पर। समझो फिर से कंसेप्ट को, इसलिए नेगेटिविटी कभी मत पालो, कभी मत पालो। अब फिर समझो, ये आपकी भाग्य रेखा है, ये कट्स एक है, बहुत लोग के हाथ पर होता है। यहां पे देखो एक और कट्स है, ये भी एक कट्स है। क्या ये तकलीफदेह अवस्था है? ये कट्स है, ये आपको उसी पार्टिकुलरली पीरियड में तकलीफ देगी। चलो ये आपकी जीवन रेखा है, इसको समझो। ये कट्स है, ये कट्स है, ये कट्स है, क्या ये क्रॉस है? बिल्कुल क्रॉस नहीं है। ये कट्स है जिसको हम राहु रेखा के रूप से संबोधित करते हैं। ये उस पीरियड में तकलीफ जातक को ज्यादा देती है जब इसका समय आता है। तो यही सेम कंसेप्ट सूर्य रेखा के साथ भी अप्लाई होता है। और ये आपकी सीधी सूर्य रेखा, यहां पर एक कट से तो समझना कि नॉर्मल डिस्ट्रैक्शंस, सूर्य रेखा क्या दर्शाती है, समझो मेरी बात। सूर्य रेखा दर्शाती है आपके पराक्रम को, आपके यश को, आपके डेडिकेशन को, आपके समर्पण को और आपके यश, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा को। आपको प्रतिष्ठा कब मिलती है? या तो आप बहुत ज्ञानी व्यक्ति रहते हैं या एक बहुत बड़े बिजनेस टाइकून रहते हैं, तभी प्रतिष्ठा मिलती है। पैसा है या ज्ञान है, और बिना ज्ञान के पैसा तो आता नहीं है। चलो भाग्यशाली व्यक्ति को आ भी जाता है, लेकिन ऐसे जनरली नहीं आता। कोई ना कोई चीज़ में वो प्रबल जरूर होते हैं, भले आपको दिखता नहीं होगा। हाँ, कम डिजर्विंग ज़्यादा डिजर्विंग होता है, लेकिन वो ज्ञानी होते हैं। तो अगर ये क्रॉस आपको सूर्य रेखा पर नजर आएगा तो इसका अर्थ ये होगा डिस्ट्रैक्शंस। मतलब अगर आपकी कैपेसिटी दस रोटी खाने की है, समझना मेरी बात। अगर आपकी कैपेसिटी दस रोटी खाने की है तो ये एक क्रॉस एक रोटी को काट देगा। मतलब आप किसी वजह से नौ रोटी ही खा पाएँगे। दो क्रॉस दो रोटी को काट देगा, तीन क्रॉस तीन रोटी को काट देगा। ऐसे करके अगर इस पर ज़्यादा क्रॉसेस दिख जाए और आपकी कैपेसिटी भी उतनी ही है तो ये रेखा का कोई फल आपकी ज़िंदगी पर नहीं आएगा। हालाँकि इसका उपाय है, मैं दूँगा लास्ट में। तो ये इसका रियल कंसेप्ट है कि अगर कट्स आपके किसी भी रेखा पर है तो वो उस पीरियड में उसकी नेगेटिविटी को दूर करते हैं। सूर्य रेखा पर थोड़ी अजीब, थोड़ी आ, अलग सी होती है। कंसेप्ट को समझो, सूर्य रेखा आपके यश प्रतिष्ठा को दर्शाता है। तो ऐसे चीज़ जो आपके प्रतिष्ठा को हानि करे, जैसे आप बहुत ज्ञानी है लेकिन आपको काम करने की इच्छा नहीं है, आप बहुत प्रबल है लेकिन आपको कुछ करने का दिल नहीं कर रहा, तो वो चीज़ें आपके ज़िंदगी पर हो सकती है, जिसको लेके अपने डिग्निटी को आप कम कर सकते हैं, अपनी यश को आप कम कर सकते हैं, लेकिन कुछ नहीं कर सकते ये तो बात ही नहीं। एकाक रेखा तो कुछ नहीं बिगाड़ सकता आपका। स्टाम्प पेपर पर साइन करा लो, मैं करने के लिए तैयार हूँ। अगर इतनी बड़ी आपकी सूर्य रेखा होगी और एकाक कट्स आपके हाथ पर दिखे, क्रॉस दिखे, तो मैं लिख के दे सकता हूँ कैसे व्यक्ति बड़ा कार्य करते हैं और वो करेंगे, और हंड्रेड परसेंट वाली बात है ये। इसलिए एकाक रेखा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्रॉस जैसी कोई चीज़ नहीं होती सूर्य रेखा पर, इसलिए इस बात को समझो भी मत, इस बात को समझो भी मत, थोड़ा दूर ही रहो इस इस नेगेटिविटी से और कोशिश करो पॉजिटिव वाइब्स लाने का। नहीं तो बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जो ये चीज़ मुझे कह रहे हैं, गुरुजी मेरे हाथ पर क्रॉस है, बढ़िया हाथ है जबकि उनका, लेकिन मैं लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाऊंगा क्या? अरे ऐसा कुछ भी नहीं है, लिखवा लो मेरे से आके, आप मेरा घर का एड्रेस मैं दे देता हूँ आपको, लिखवा लो, मैं लिख के देने के तैयार हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत कुछ कर सकते हो आप, बहुत कुछ कर सकते हो आप, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। इसलिए इस नेगेटिविटी को दूर रखिए, खुश रहिए। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, इसको मुझे समझाना था क्योंकि बहुत ज़्यादा इरिटेशंस वाले मैसेजेस मुझे आ रहे थे, इरिटेट करने वाले। इरिटेशंस एक सर्विस प्रोवाइडर को या एक एस्ट्रोलॉजर को कब होता है? जब कोई व्यक्ति ये बोलता है गुरुजी मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, मैं हार चुका हूं, मैं परेशान हूं। ऐसा कुछ नहीं है कि मेरे साथ किसी ने अपशब्द का प्रयोग किया, ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब इरिटेशन तभी होता है कि कुछ आपके हाथ पर अच्छे योग है और मैं बार बार उस चीज़ को कह रहा हूं, आपको कुछ नहीं होगा, फिर भी बार बार लोग वही बात पूछ रहे हैं कि मेरा तो गड़बड़ है, वो बताते हैं ऐसा, वो बताते हैं ऐसा। तो वो बात मत सुनो, वो बात मत समझो, मैं बोल रहा हूं कुछ नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं होता, टेंशन फ्री रहो। तो ये इन सूर्य रेखा के विषय में था। और आप तो हमारे देश के यूथ हैं, अगर यूथ ऐसा कंफ्यूजन्स में रहेंगे तो फिर कैसे देश की तरक्की होगी? मत रहिए कंफ्यूजन्स में, ऐसा कुछ नहीं होता। तो ये कंसेप्ट को मैंने शायद समझा दिया हो, अगर समझा दिया होगा तो वायरल करो वीडियो को, शेयर करो जितना कर सकते हैं। और मैं आप सभी के लिए करना चाहता हूं, मुझे करने दीजिए। मैं आप सभी से एक अच्छी भावना, एक अच्छी श्रद्धा रखता हूं कि आप सभी आगे बढ़ो। देखो, खराब समय किसके ज़िंदगी पर नहीं आता है। अगर आपके ज़िंदगी पर आ रहा है तो इसमें आपके जो हितैषी हैं वही तो आपका सहारा देंगे। और हम तो लोग मुझे गुरुजी के नाम से संबोधित करते हैं, हम तो सभी के ज़िंदगी पर यही चाहते हैं कि वो मोटिवेटेड रहें और ज़िंदगी पर आगे बढ़ते रहें।
अभी इनके और पॉजिटिव चीज़ को मैं दिखाऊँगा, कैसी हथेली है इनकी। अच्छी हथेली है, नो डाउट। पॉजिटिविटी में जीवन रेखा अच्छी है, प्रोग्रेस लाइन है, जातक की समय समय पर तरक्की को दर्शाती है, भाग्य रेखा बहुत बढ़िया है और प्रॉपर्टी का योग भी डेवलप कर रहे हैं आपकी हथेली पर, और एक अच्छी सूर्य रेखा है जो क्लर्क लेवल की नौकरी को दर्शाती है। आगे विचार करूंगा, आगे भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस है जो कि बढ़िया है, इवन बहुत अच्छे हैं। बुध रेखा भी आपके हाथ पर बन रही है, उम्दा है। प्लेनेट शुक्र बढ़िया है आपके हाथ पर, मंगल भी ठीक है, मंगल रेखा बहुत अच्छी है आपके हाथ पर, बृहस्पति भी ठीक है, सैटर्न भी ठीक ही है, सन मरकरी ठीक है, मध्यम स्तरीय है, मंगल भी बहुत प्रबल है, चंद्रमा भी बढ़िया है। तो ये पॉजिटिविटी आपके हाथ पर है, तो अच्छी पॉजिटिविटी है। इस केस में जातक जिंदगी पर तरक्की करते हैं अगर वो करना चाहे तो, अगर वो करना चाहे तो जातक जिंदगी पर तरक्की करते हैं। चलिए जी, ये पॉजिटिविटी आपने देख लिया। अभी कुछ नेगेटिव चीज़ों पर विचार करते हैं। डेफिनेटली है, बृहस्पति भी यहाँ से गड़बड़, ये कुछ धोखे मिलने के योग आपके हाथ पर अवस्थित है। ये नेगेटिविटी एक बढ़िया राहु रेखा है, ताकतवर, और थोड़े भावुक है, नॉर्मल, बहुत ज़्यादा नहीं। तो ये कुछ नॉर्मल नेगेटिविटी है। डिसीजन मेकिंग में थोड़ी सी समस्या है आपके हाथ पर, थोड़ी सी वैवाहिक जीवन में अड़चने रहेंगी तीस वर्षों के आयु तक। ये डिस्टर्ब शुक्र वाले उसी का इंडिकेशंस दिखा रहा है कि थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस रहती है वैवाहिक ज़िंदगी में, बहुत ज़्यादा तो नहीं, थोड़ी बहुत ही रहती है, बहुत ज़्यादा क्या रहेगी, थोड़ी बहुत, क्योंकि डिस्टर्ब शुक्र वाले है, थोड़े से मन मुटाव या किसी वजह से आप अपने हस्बैंड से थोड़ा दुखी फील कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, ये नॉर्मल है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है, बहुत ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है। तो ये नेगेटिविटी आपने समझ लिया। अभी इनके प्रश्न थे, क्या मुझे सरकारी नौकरी मिलेगी? तो देखिए, बिना प्रयास करे तो आपको घर का खाना नहीं मिलेगा, सरकारी नौकरी तो बहुत दूर की बात है। हाँ, अगर आपने प्रयास किया तो चांसेस हैं। क्यों है वो देख लो, क्योंकि एक सूर्य रेखा आपकी गई है यहाँ तक, हार्ट लाइन तक। तो अधिकारी को लेकर तो मैं संबोधित आपसे किसी भी प्रकार का सक्सेस नहीं करूंगा, लेकिन अगर आपने ट्राई किया, प्रयास किया, तो आप डेफिनेटली क्लर्क लेवल तक तो चले जा पाएंगे। उसके बाद प्रमोशंस मिलेंगे, सूर्य रेखा बढ़ेगी, मिल ही जाती है, जनरली लोगों को मिल ही जाती है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, या फिर कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस तो इसमें है नहीं। तो क्लर्क लेवल के नौकरी के वर्तमान समय में योग है। एक डिस्ट्रैक्शन है, नॉर्मल है, ये कहीं ना कहीं आपको डिस्ट्रैक्ट कर सकता है, लेकिन अगर आप ये मान के बैठ जाएंगे कि मुझे करना है तो फिर कोई भी चीज़ आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। तो ये चीज़ आप मान के ही बैठिए कि मुझे पढ़ना है, मुझे कुछ करना है, तो इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं। और इसके बहुत सटीक उपाय हैं। अगर आप रोजाना सूर्य को जल देती हैं, पानी देती हैं, अर्घ देती हैं, तो ये इसके बहुत बहुत ज़्यादा बढ़िया उपाय में से एक है, बहुत बढ़िया उपाय में से एक है। ये जातक को ज़्यादा तरक्की और एनर्जी प्रदान करता है। और इस टाइप के लाइंस आपके हाथ पर अगर एक हैं, दो हैं, पाँच हैं, दस हैं, तो ये कार्य करना आज से स्टार्ट कर दो, आपके दुख और दर्द सभी खत्म हो जाएंगे। क्योंकि वो दुख दर्द हो सकता है आपको लाइन से आए, कोई बड़ी बात नहीं है।
तो ये चीज़ आपने समझ लिया। तो अभी इनकी और भी पॉजिटिविटी को मैंने दिखाई दिया है। अभी इनकी जीवन रेखा का विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को बड़े स्पष्ट तरीके से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। सबसे पहले चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर से दबाव है, ये क्या दर्शाती है? स्ट्रगल्स, मैरिड लाइफ में थोड़े स्ट्रगल्स, करियर के लाइफ में स्ट्रगल्स, ज़्यादा बहुत कुछ ज़िंदगी पर करना चाहते हैं लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये कर नहीं पाते, तो वो वाली बात है। तो ये आपके 25-26 तक तो था, बढ़िया था। उसके बाद कुछ प्रगति के योग थे तो ज़िंदगी पर आंशिक तरक्की मिली है, नो डाउट, और कुछ एक दिक्कत के भी योग थे जो कि तकरीबन आपके 18 वर्ष की आयु में थे। थोड़े पारिवारिक समस्याएं या पारिवारिक स्ट्रगल ज़िंदगी पर रहा है। 18 के बाद अगर आपकी ज़िंदगी को देखो तो एक 22 में कोई तरक्की थी, एक 24 में थी, 26 में थी, एक आपकी तकरीबन थर्टी, थर्टी वन ईयर्स के आसपास बढ़ी है। तो चांसेस तो हैं, अगर आपने प्रयास किया तो आपके हिसाब से कार्य होगा। अगर आपने सरकारी नौकरी के लिए प्रयास किया तो चांसेस बनेंगे, और अगर आपने सरकारी नौकरी के लिए प्रयास नहीं किया तो सैलरी बढ़ेगी। फाइनेंशियल कंडीशंस को लेके इनको बहुत टेंशन था, फाइनेंस को लेके बेसिकली, तो ये एक स्टेबल कंडीशन पोजीशंस पर आपको ये पहुंचा देगी 31 वर्ष की आयु से। उसके बाद लाइफ थोड़ी स्मूथ चलेगी। एक दिक्कत जो थोड़ी बड़ी दिख रही है हमें थर्टी सेवन ईयर्स की एज में, तो इसका थोड़ा समझना और उपाय दे दूंगा। फिर आगे चलोगे तो एक तैंतालीसवें वर्ष में बड़ी तरक्की है, फोर्टी थ्री ईयर्स में, फिर एक फोर्टी फाइव में, फोर्टी सेवन में, फिर एक फिफ्टी टू में भी बड़ी तरक्की है। फिफ्टी टू के बाद एक फिफ्टी फाइव में, फिर फिफ्टी फाइव के बाद कुछ यात्राएं हैं, कुछ ट्रायंगल्स भी हैं जो कुछ प्रॉपर्टी को दर्शाती हैं। आगे भी आपकी अगर मैं दिखाऊं आपके तो कुछ आपके दो मुखी जीवन रेखा का कार्य कर रही है जो यात्राओं का लेके ये लेखा जोखा दर्शाती है ये वाली। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। तो लाइफ लाइन वैसे अच्छी है, आयु दीर्घायु होती है, नो डाउट। अभी और विचार करते हैं क्वेश्चंस पर। संतान सुख को लेके इनको जानना था, तो देखो हाथ से बता पाना तो बहुत मुश्किल है, अंदाजा भी लगाया नहीं जा सकता, तो ये तो मैं नहीं बता पाऊंगा। बाकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को लेकर इनका प्रश्न था, तो भाग्य रेखा जब हाथ पर हो, जीवन रेखा स्मूथ हो, तो बहुत ज़्यादा भी नहीं, लेकिन हाँ बहुत कम भी नहीं, अच्छा रहता है, मध्यम में रहता है, बढ़िया रहता है, अच्छा अर्न करेंगी आप और अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर पाएंगे। तो ये इनके मूल क्वेश्चंस थे। बाकी अभी इनके तरीका हम पूरा पूरा एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत सारे एक्सपेक्ट पर मैं इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाला हूं और आपको समझाने का प्रयास करने वाला हूं, तो वीडियो को जरूर पूरा देखें।
स्क्वायर पाम है, मध्यम एज के बाद सफलता को पाते हैं। सारे प्लांट्स में स्ट्रेंथ है तो राज्यों कारक हथेली है। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है। तो जब भी पैसे की आवश्यकता हो, कहीं ना कहीं से आपके पास पैसे अवश्य ही आ जाते हैं। उसके बाद प्लैनेट्स वैसे अच्छे हैं तो 70 परसेंट राज्यों के फल को दर्शाते हैं, जो ज़िंदगी कंफर्टेबल रहती है, चूँकि गद्देदार अवस्था भी थी। तो ये बड़ी खुशी की बात है। उसके बाद एक ज़बरदस्त थंब है, इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है। ये वह आकृति जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी, मिल जाएगी। स्ट्रांग लाइन्स और डिजायर्स को दर्शाते हैं, बहुत ज़बरदस्त थंब है। अगर आपने प्रयास किया ना तो आप ज़रूर एक अच्छे कंडीशंस पे पहुँच जाओगे। बहुत स्ट्रांग महिला है आप। बिल्कुल पैनिक नहीं होती, बिल्कुल घबराती नहीं है। किसी भी सिचुएशंस को बड़े ही समझदारी और बारीकी के साथ हैंडल करती है तो किसी भी संस्थान का नेतृत्व आप कर सकती है। तो जॉब की तैयारी करें, तरक्की मिलेगी आपको। तो बढ़िया थंब है आपका। समझदारी काफ़ी अच्छी, जातक बहुत समझदार, फिंगर पर कई लाइन से इंसान अच्छे हैं, थोड़े इंट्रोवर्ट भी हैं, लेकिन अच्छे तो हैं। अब देखो सबसे घुल मिल के करना भी क्या है। ये भाई थोड़े कभी कभार रूडनेस भी आ जाएगा, वो नॉर्मल है। बाकी ये छोटी, ये बड़ी हिम्मती तो है, सैटर्न फिंगर लंबी है तो ये मेहनत को दर्शाती तो है। सूर्य फिंगर का बड़ा होना ही आपके हिम्मत का परिचय कराती है, कभी किसी का ज़्यादा किसी का कम, लेकिन हिम्मती तो होते हैं। बुध फिंगर थोड़ी छोटी रह रही है, तो डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स रहती है, बात बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। फिंगर लंबे खड़े ये अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी का परिचय तो कराती है। तो बढ़िया अवस्था है आपके फिंगर्स में, जिसके केस में ये कहा जा सकता है ऐसे इंसान बड़े स्ट्रेंथ, अच्छे स्ट्रेंथ के मालिक होते हैं। और फिंगर्स कहीं ना कहीं आपके स्ट्रेंथ का परिचय तो करा ही देती है। आप एक अच्छे स्ट्रेंथ वाले व्यक्ति हैं, इस चीज़ का परिचय ना आपका फिंगर डेफिनेटली करा देता है। तो, तो बढ़िया दिख रहा है हमें। तो अभी हम प्लैनेट्स पर चलते हैं और मूल डिस्कशन वहीं से स्टार्ट होगा। ये दबाव है तो थोड़े स्ट्रगल्स तो ज़िंदगी पर हैं, कुछ धोखे के योग भी थे, तो थोड़ा धोखा जातक को मिलता है, मतलब किसी पर ईजिली ट्रस्ट कर लिया, उसने छोड़ दिया, धोखा दे दिया, ये नॉर्मल है। बाकी आप तो समझदार है, वैसे तो आप करेंगी नहीं। बाकी आपके 25 वर्ष के बाद की बृहस्पति अच्छी है और कुछ स्क्वायर्स बने जो थोड़े ऑथोरिटी पोस्ट का परिचित कराती है। अभी बहुत विजिबल नहीं है लेकिन बन रही है। एक मानसिक दबाव आपके ज़िंदगी पर रहा था तकरीबन 16 वर्ष से लेकर 25 वर्ष के बीच में। कुछ ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर करे, उसके बाद माइंड रेखा काफ़ी स्ट्रांग है, अब स्ट्रांग मानसिकता की है। थोड़े इमोशंस का परिचय तो करा रही है, ज़्यादा इमोशनल होते हैं, बाकी अच्छी आपकी हर्थ लाइन है। और विष्णु योग का फॉर्मेशन है, यहाँ से भी देखो कुछ ट्रायंगल्स है जो आपकी नेगेटिविटी को दूर कर रही है। बैलेंस काफ़ी अच्छा है, दिल दिमागी बहुत तंदुरुस्त। ऐसे लोग जल्दी पैनिक नहीं होते, निर्णय को सोच समझ के लेते हैं और आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। तो बढ़िया मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा आपके हथेली पर है। फिर देखें स्ट्रांग आपकी भाग्य रेखा जो जिंदगी के लास्ट तक जा रही है, ये भी देखो भाग्य रेखा के ब्रांचेस है, तो भाग्य का साथ तो मिलेगा। डिस्टर्ब शुक्र वलय है, मूड स्विंग की प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती हैं, वैवाहिक जीवन में नॉर्मल अड़चनों को इंडिकेट करती हैं, तो ये चीज़ आपके ज़िंदगी पर भी हो सकती है। हालांकि इसका जो मूल इम्पैक्ट आता है वो तकरीबन आपके ज़िंदगी के छत्तीस में तक आ जाता है, उसके बाद तो विशेष नहीं रहता। और इनके हाथ पर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा विजिबल तो थी नहीं, तो थर्टी ईयर्स मान के चल लो। फिर लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, इंसान बहुत तेज सूर्य रेखा आपकी हॉट लाइन पर जा रही है तो एक सोर्स ऑफ इनकम जॉब के योग है। तकरीबन आपके एक प्रॉपर्टी के योग अड़तीस वर्ष के बाद डेवलप हो रहे हैं, ये तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। तो अड़तीस वर्ष के बाद कुछ प्रॉपर्टी को लेके ये चीज़ें दिखा दिखा रही हैं। कुछ आपके ट्रायंगल्स है, ये ट्रायंगल्स दर्शाती हैं कि कुछ प्रॉपर्टी आपको मिल सकता है आपके तकरीबन अड़तीस चालीस ईयर्स के बाद। सन मरकरी अच्छा है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, स्ट्रांग लाइन से ये दर्शाती कैसे जातक तेज तो है। दोनों मंगल बढ़िया है, जातक काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक है, एनर्जी तो लोगों में होना ही चाहिए, बिना एनर्जी के आप ज़िंदगी पर क्या कर पाएंगे। एनर्जेटिक हैं, दीर्घायु हैं और लॉजिकल भी हैं, किसी भी कार्य को बड़े पराक्रम और बड़े ईमानदारी के साथ करते भी हैं। फिर देखिए यहाँ से देखो चंद्रमा बढ़िया है, ये कुछ आपके यात्रा के योग को इंडिकेट करे, जातक की यात्राएं ज़िंदगी पर होती ही होती हैं। चंद्रमा वैसे बहुत ज़बरदस्त है तो जातक की पर्सनैलिटी भी अच्छी होती है। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से तो थी, खराब नहीं थी, यह यहाँ वाली देख लो आप, बढ़िया है। यहाँ से भी भाग्य रेखा चलिए तकरीबन अठारह वर्ष के बाद से भाग्य रेखा अच्छी है, छत्तीस वर्ष के बाद भी अच्छी है। प्रॉपर्टी का योग अड़तीस वर्ष के बाद है, आगे भी भाग्य रेखा ठीक ठाक है, बहुत अच्छी भी नहीं है, ठीक है। बुध रेखा भी बन रही है तो पैसे जमा करने वाली है और पैसे फालतू के खर्च नहीं करती। शुक्र बढ़िया है, लेवेज लाइफ रहेगी, कुछ आपके लग्जरी के शुक्र के योग है, कुछ टेंशन के योग तो थे आपके तकरीबन तीस वर्ष तक, बाकी मनी मैनेजमेंट प्रबल है तो व्यक्ति पैसा तो मैनेज कर ही लेते हैं। शुक्र बढ़िया है तो ज़िंदगी अच्छी ही रहती है। ज़बरदस्त आपका मंगल है, स्ट्रांग मंगल रेखा एक से ज़्यादा, थोड़ा टेंशन लेंगी आप, ऐसे लोग थोड़ा चिंता तो करते हैं, फालतू का टेंशन मत लिया करो। एक स्टार है जो प्रॉपर्टी को लेकर इंडिकेशंस डाल रहा है, मंगल बढ़िया तो पराक्रमी तो है, जीवन रेखा अच्छी, आयु दीर्घायु, आयु को लेकर वैसे समस्या नहीं है। तो ये था इनके का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली में शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।